हेलो दोस्तों तो आपका FREE MP STUDY channel में स्वागत है और हम कर रहे हैं फ्यू और लिटिल का नेक्स्ट पार्ट है, जो कि पार्ट नंबर फोर है। इसके पहले हमने तीन पार्ट दिए, जिसमें few, little, a few, a little और द फ्यू और द लिटिल का प्रयोग समझाया है। तो इस वीडियो में हम सभी का एक साथ देखने वाले हैं कि कहाँ पर a few, the few और फ्यू और लिटिल, a little और द लिटिल का यूज़ होता है। तो सबसे पहले हम देखते हैं कि फ्यू और लिटिल में जो यूज़ है वो कहाँ पर होता है। तो सबसे पहले जो है फ्यू का यूज होता है प्लूरल काउंटेबल नाउन के साथ में, मतलब कि बहुवचन और गणनीय संज्ञा के साथ, ठीक है। उनके वर्ड के पहले क्या होता है, उनके वर्ड में एस, ई एस और आई एस लगा होता है, ठीक है। और इसी प्रकार से जो फ्यू का प्रयोग हो गया, और अब जो लिटिल का प्रयोग है वो सिंगुलर अनकाउंटेबल नाउन के साथ होता है, मतलब कि एक वचन और अगणनीय संज्ञा के साथ। तो जैसे हम गिन ना सकें और एक वचन में हो या सिंगुलर हो, उस संज्ञा में हम क्या करते हैं, लिटिल का प्रयोग करते हैं। तो अब हम देखते हैं कि फ्यू और लिटिल में से मतलब इनका उपयोग कहाँ पर होगा और a few और a little का कहाँ होगा। तो यहाँ पर जहाँ पर अल्प और ना के बराबर और नगण्य का अर्थ सेंटेंस में हमारे लिए मिलता है या निकल रहा हो, वहाँ पर हम फ्यू और लिटिल का प्रयोग करेंगे, इन दोनों में से किसी एक का। और किसका करना है वो हम चेक करेंगे कि जो शब्द है वो प्लूरल काउंटेबल नाउन है या सिंगुलर अनकाउंटेबल नाउन है। और इसी तरह से जो है a few और a little का प्रयोग है वो हम जब सेंटेंस में हमें थोड़ा या कुछ का मीनिंग मिलता है तब हम a few और a little का प्रयोग करते हैं। इसमें मीनिंग पॉजिटिव होता है, जबकि फ्यू और लिटिल मतलब कि अल्प और ना के बराबर वाले में नेगेटिव मीनिंग टाइप होता है। इसमें वस्तुएं होती हैं मतलब कि इतनी जिसमें कि सिर्फ काम चल जाएगा लेकिन कम नहीं है, और इसमें क्या होगा, इतनी है कि हमारे लिए पर्याप्त नहीं होती है, मतलब ठीक है, मतलब कि लेस देन इनफ और इसमें इनफ। और जो नेक्स्ट है वो है द फ्यू और the little. तो द फ्यू और the little का जो प्रयोग है वो जब होता है जब सेंटेंस में मीनिंग निकलती हो, जितना बचा था वो सब, ठीक है। तो जब हम सेंटेंस में हिंदी मीनिंग देखते हैं तो कहीं पे उसका ऐसा अर्थ होता है कि जितना बता बचा था वो सब, तो उसके स्थान पर हम क्या करते हैं उस सेंस में द फ्यू या the little का प्रयोग करते हैं। अब द फ्यू और the little में से किसका यूज करना है वो हम देखते हैं यहाँ पर कि प्लूरल काउंटेबल नाउन है तो द फ्यू का यूज हो जाएगा, और सिंगुलर और अनकाउंटेबल नाउन है तो the little का प्रयोग हो जाएगा। इस प्रकार से जो नेक्स्ट एग्जाम्पल है उसमें हम क्लियर करेंगे कि किसका कहाँ पर यूज होगा। तो जो एग्जाम्पल दिया है वो है मेरे पास कुछ पुस्तकें हैं, ठीक है। इसमें क्या है, कुछ, तो इसका मतलब हमें यहाँ से क्लियर होता है कि जो कुछ शब्द है वो कहाँ पर आता है, थोड़ा या कुछ, ठीक है, मतलब इतना है कि काम चल जाएगा, इतनी पुस्तकें हैं, तो a little और a few में से यूज होगा। अब हम क्या देखेंगे कि इनमें से कौन सा आएगा, a few या a little. तो यहाँ पर जो वर्ड है बुक्स, तो बुक्स क्या है एक, मतलब कि ये हमारा एक प्लूरल वर्ड हो गया, ठीक है, ऐसा लगा है तो हम इसे क्या कर सकते हैं, ये बहुवचन है और इसे हम गिन सकते हैं, पुस्तकें कितनी हैं इसकी संख्या हम गिन सकते हैं, तो ये काउंटेबल हो गया और साथ में प्लूरल हो गया, तो यहाँ पर जो है a few का प्रयोग हो जाएगा। अब जो नेक्स्ट एग्जाम्पल है वो है He has got Khalistan money मतलब ठीक है, उसकी हिंदी मीनिंग जो होगी, उसने बहुत कम पैसे प्राप्त किए। तो उसने बहुत कम पैसे प्राप्त किए, में क्या रहा है बहुत कम मतलब ना के बराबर, इतना कि इसमें उसका काम नहीं चल पाएगा या उसके लिए इनफ नहीं है। तो यहाँ पर बहुत कम के और ना के बराबर के अर्थ में हम यहाँ पर देख सकते हैं कि फ्यू और लिटिल में से किसी एक का प्रयोग करते हैं, अल्प ना के बराबर या नगण्य, ठीक है, जिसमें नेगेटिव मीनिंग टाइप होता है, बिल्कुल ऐसा ही इस सेंटेंस में भी है। तो यहाँ पर हम क्या करेंगे, फ्यू और लिटिल में से किसी एक का प्रयोग करेंगे। तो अब हम उसको डिसाइड करने के लिए क्या करते हैं, इस वर्ड को देखेंगे जिसके पहले खाली स्थान है कि मनी। तो मनी क्या है, एक अनकाउंटेबल नाउन है, ठीक है, और ये क्या है, सिंगुलर भी है, मतलब कि एक वचन में है, इसमें एस आई ई एस नहीं लगा है और साथ में हम मनी को नहीं गिन सकते हैं, ठीक है, मुद्रा को नहीं गिना जा सकता है, उसकी जो टाइप होते हैं उनको गिना जा सकता है, जैसे कि मनी का टाइप है रुपीज़, डॉलर, ठीक है, टका, कॉइन, इस तरह से। तो यहाँ पर हम क्या करेंगे, फिर लिटिल का प्रयोग करेंगे। फिर जो नेक्स्ट एग्जाम्पल है वो है नंबर थ्री। तो इसमें लिखा है मेरे जितने दोस्त हैं सभी सहायक हैं, ठीक है। तो यहाँ पर जो मीनिंग निकल रही है, खालिस्तान friends I have are helpful, मतलब मेरे जो दोस्त हैं वो सभी सहायक हैं। तो जितने हैं और वो सभी, जब ऐसा सेंस आता है तो हम वहाँ पर द फ्यू या the little का प्रयोग करते हैं। तो अब जो जहाँ पर खाली स्थान है वहाँ पर हम देखेंगे कि उसके बाद में कौन सा वर्ड आया है। जैसे कि इसमें आया है फ्रेंड्स, तो फ्रेंड्स ये क्या है, गणनीय है, हम गिन सकते हैं कि कितने दोस्त हैं, क्योंकि इसकी पहचान हमें एस फॉर्म से भी लग रही है, ठीक है, कि ये क्या है, बहुवचन में है। तो ये क्या है, एक बहुवचन में हो गया, मतलब प्लूरल और साथ में काउंटेबल एक नाउन हो गया। तो इसके पहले हम जो है वो the few रखेंगे, क्योंकि जो फ्यू वर्ड है वो आता है प्लूरल काउंटेबल नाउन के साथ, मतलब कि बहुवचन और गणनीय संज्ञा के साथ, और साथ में जो लिटिल है वो होता है अनकाउंटेबल सिंगुलर नाउन के साथ, मतलब कि अगणनीय सिंगुलर या एकवचनीय संज्ञा के साथ। तो यहाँ पर हिसाब से आने वाला है हमारा क्या, the few. इसी के बाद में है नेक्स्ट एग्जाम्पल जो कि है I have spent खाली स्थान ऑल खाली स्थान मनी I had. तो हिंदी मीनिंग क्या हो जाएगी, मैंने सारे पैसे खर्च कर दिए जो मेरे पास थे, ठीक है, मतलब कि I have spent मैंने खर्च कर दिए ऑल मनी मतलब सभी पैसे I had मतलब जो मेरे पास थे। तो यहाँ पर क्या है, सारे पैसे जो मेरे पास थे, ऐसा जब सेंस आता है सेंटेंस में, ऐसी मीनिंग होती है, तो हम देखते हैं कि यहाँ पर इस तरह के अर्थ में हम the few या the little का प्रयोग करते हैं। तो अब डिसाइड करना है कि the few आएगा या the little आएगा, तो उसके लिए हम खाली स्थान के पहले का वर्ड देखते हैं कि मनी जो है, तो मनी क्या हो गया, एक अनकाउंटेबल और सिंगुलर नाउन है। तो इस प्रकार से यहाँ पर जो है हम the little का प्रयोग करेंगे। फिर जो नेक्स्ट एग्जाम्पल है वो है फाइव, जिसमें दिया है उसके पास थोड़ा दूध है, इसका मतलब ही हैज़ मिल्क, थोड़ा दिखाया है, इसका मतलब कि उसका काम चल जाएगा, मतलब कि इनफ है, ठीक है।
कम नहीं है, इनफ है। तो इस हिसाब से यहाँ पर क्या आना चाहिए, a few या फिर a little. तो यहाँ पर अब इसमें डिसाइड करेंगे कि क्या आएगा। तो मिल्क जो है अनकाउंटेबल है और सिंगुलर है, तो यहाँ पर हम जो रखेंगे वो होगा हमारा a little. तो he has a little milk. तो आशा करते हैं जो आपको a few, a little, the few, the little और फ्यू लिटिल में जो बेसिक differentce है वो समझ में आया होगा। So thanks for watching and subscribe my YouTube channel FREE MP STUDY.